बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। I am Khwaja Mohsin Inam. Students, दुआ है कि आप खैरियत से हों। इस लेक्चर में हम एनालिटिकल ज्योमेट्री के कुछ मज़ीद कंसेप्ट्स और उनके रेलेवेंट प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट टॉपिक है equation of a straight line in matrix form, यानी हम सीखेंगे कि हम किसी लाइन की इक्वेशन को Matrix Form में कैसे कन्वर्ट करते हैं। मैं कंसिडर कर रहा हूं एक जनरल लीनियर इक्वेशन। आप जानते हैं कि यह है general form of linear equation. पहला काम आपको यह करना है कि आप कांस्टेंट को इक्वल के दूसरी जानिब शिफ्ट कर दें। Now it can be written in matrix form. It can be written in matrix form as left side का एक मैट्रिक्स बना दें और राइट साइड का एक मैट्रिक्स बना दें। ax plus by, ये हमारी लेफ्ट साइड एक मैट्रिक्स और राइट साइड दूसरा मैट्रिक्स। स्टूडेंट्स, अब मेरा सवाल आपसे ये है कि इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? शाबाश, इसमें कितनी रोज हैं और कितने कॉलम्स हैं? इसमें एक रो है और दो कॉलम्स हैं। The answer is no, एक ही कॉलम है। बुनियादी तौर पर ये एक ही एलिमेंट है, एक रो और एक कॉलम। मैं इसका ऑर्डर यहां पर लिख सकता हूं और इस मैट्रिक्स में भी एक रो और एक कॉलम है। ये दोनों मैट्रिसेस इक्वल हैं। दोनों मैट्रिसेस इक्वल हैं तो इनका ऑर्डर सेम होना चाहिए था, जो कि सेम आ रहा है, और इनके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल होंगे। अब अगर आप कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट करेंगे तो वापस आप यहां पर आ जाएंगे और यहां से आप ओरिजिनल इक्वेशन पर वापस जा सकते हैं। स्टूडेंट्स, ये आ गई Matrix Form इस लीनियर इक्वेशन की। स्टूडेंट्स, ये जो लेफ्ट साइड पर मैट्रिक्स है इसको हम फर्दर ब्रेक कर सकते हैं, लेकिन इसे फर्दर ब्रेक करने के लिए हमें मैट्रिसेस की मल्टीप्लिकेशन की जो बेसिक कंडीशन है उसे रिकॉल करना होगा कि कब हम दो मैट्रिसेस को आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मैं फ़र्ज़ करता हूं, ये हमारा रफ एरिया, मैं फ़र्ज़ करता हूं कि हमारे पास एक मैट्रिक्स है ए और एक मैट्रिक्स है एक्स। अब ज़रा रिकॉल करें कि अगर हमें इन दो मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करना है तो क्या बेसिक कंडीशन होनी चाहिए? क्या बेसिक कंडीशन थी इनफैक्ट जो आपने चैप्टर थ्री फर्स्ट ईयर में पढ़ी थी? शाबाश, पहले के कॉलम्स की तादाद दूसरे की रोज की तादाद के बराबर होनी चाहिए। ये थी बेसिक कंडीशन। दोबारा सुन लें, पहले के कॉलम्स की तादाद, यानी अगर यहां पर इसका ऑर्डर है m बाय एन, तो n इसमें कॉलम्स की तादाद है, यहां पर रोज की तादाद n होनी चाहिए।
इसका ऑर्डर है m बाई एन, इसका ऑर्डर है n बाई पी। ये दो नंबर्स जो बीच वाले नंबर्स हैं ये इक्वल होने चाहिए, ये दोनों होने चाहिए इक्वल। और अब मेरा सवाल ये है कि जो प्रोडक्ट मैट्रिक्स होगा, ये प्रोडक्ट अब किया जा सकता है, यानी ये मल्टीप्लिकेशन हम परफॉर्म कर सकते हैं क्योंकि पहले के कॉलम्स की तादाद दूसरे की रोज की तादाद के बराबर है। जो प्रोडक्ट मैट्रिक्स होगा उसका ऑर्डर क्या होगा? शाबाश, ये भी रिकॉल करें। द आंसर इज उसका ऑर्डर होगा m बाई पी, यानी वो जो रोज की तादाद है वो पहले मैट्रिक्स से लेगा और कॉलम्स की तादाद दूसरे मैट्रिक्स से लेगा। ये प्रोडक्ट मैट्रिक्स का ऑर्डर होगा। अब स्टूडेंट्स, मैंने इस मैट्रिक्स को दो मैट्रिसेस के प्रोडक्ट के तौर पर लिखना है। अब इसका ऑर्डर है वन बाय वन। अब यहां पर फर्दर मैं रफ एरिया बना रहा हूं। वन बाय वन ऑर्डर का प्रोडक्ट मैट्रिक्स मुझे चाहिए। जो मेरे पास दो मैट्रिसेस होंगे, अगर मैं एक को कह दूं ए और दूसरे को कह दूं एक्स, तो मैट्रिक्स ए का ऑर्डर क्या होना चाहिए, मैट्रिक्स एक्स का ऑर्डर क्या होना चाहिए। मैट्रिक्स ए के अंदर हम डालेंगे कोएफिशिएंट्स को, यानी ए और बी को, और मैट्रिक्स एक्स के अंदर हम डालेंगे वेरिएबल्स को, यानी एक्स और वाई को। हमारे पास जो प्रोडक्ट मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर है वन बाय वन। अब इसका मतलब यह है, जो हमने यहां पर सीखा कि प्रोडक्ट मैट्रिक्स फर्स्ट मैट्रिक्स से लेता है रोज की तादाद और सेकंड मैट्रिक्स से लेता है कॉलम्स की तादाद। इसका मतलब है कि फर्स्ट मैट्रिक्स में रोज की तादाद वन होगी, यहां पर रोज की तादाद होगी वन, कॉलम्स की तादाद का हमें फैसला करना है। दूसरे मैट्रिक्स में कॉलम्स की तादाद होगी वन और इस नंबर का हमें फैसला करना है। ये बीच वाला नंबर होना चाहिए इक्वल, तब हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल नहीं होगी। अब यहां पर नंबर क्या आएगा? अब इस नंबर का फैसला बुनियादी तौर पर यहां पर हमारे पास है ए और बी दो कोएफिशिएंट्स और इसी तरह एक्स और वाई दो वेरिएबल्स। इससे ये हमें बेसिकली गेस मिल रहा है कि ये तादाद टू होगी, यानी ए जो होगा वो वन बाय टू ऑर्डर का होगा और एक्स मैट्रिक्स होगा टू बाय वन का मैट्रिक्स। मैं इस मैट्रिक्स को लिखता हूं। Further it can be written as एक रो दो कॉलम्स का मैट्रिक्स, एक रो दो कॉलम्स ए और बी, एक रो और दो कॉलम्स, हमने इन दोनों को सेपरेट लिख दिया। और दूसरा मैट्रिक्स दो रोज एक कॉलम, दो रोज एक कॉलम, हमें यहां पर लिखना है एक्स और वाई, दो रोज, ये बन गई दो रोज और एक column is equal to minus c. अब स्टूडेंट्स हम इन मैट्रिसेस को नाम दे सकते हैं। फर्दर अगर आप इन्हें लिखना चाहें मैट्रिसेस को नाम देकर, तो इस मैट्रिक्स को ए कह दें, इसको एक्स कह दें और इसे बी कह दें। Let A is equal to this matrix, X is equal to this matrix and B is equal to this matrix. So AX is equal to B. ये हमारे पास शॉर्टेस्ट यानी एक वर्जन आ गया, शॉर्टेस्ट एक शक्ल आ गई इस इक्वेशन की Matrix Form के अंदर। ये स्टूडेंट्स हमने एक इक्वेशन को Matrix Form में कन्वर्ट कर लिया। आइए अब दो इक्वेशंस का केस देखते हैं। System of two linear equations in matrix form. अब हम दो लीनियर इक्वेशंस कंसिडर करते हैं। एक को हम कह देते हैं L one, a one x plus b one y plus c one is equal to zero. दूसरी को आप समझ गए हैं कि एल टू कहेंगे, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. अब वही काम जो हमने यहां पर किया था कि कांस्टेंट्स को इक्वल के दूसरी जानिब शिफ्ट कर देते हैं। A one x plus b one y is equal to minus c one, a two x plus b two y equal to minus c two. अब वही काम जो लेफ्ट साइड है हमारे पास दोनों इक्वेशंस की, उसको एक मैट्रिक्स में ले आते हैं और राइट साइड को दूसरे मैट्रिक्स में ले आते हैं, दोनों मैट्रिक्स, दोनों इनफैक्ट इक्वेशंस की। It can be written in matrix form as a1x plus b1y, a2x plus b2y is equal to minus c1 minus c2. अब स्टूडेंट्स हमने ये दो मैट्रिसेस लिख दिए, दरमियान में इक्वालिटी है, इसका मतलब है कि इन दोनों का ऑर्डर भी सेम होगा और दोनों के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स भी इक्वल होंगे। अब फर्स्ट मैट्रिक्स का आप ऑर्डर जरा ऑब्जर्व करें क्या है। शाबाश, दो रोज और दो कॉलम्स, नो, दो रोज और एक कॉलम, इसका ऑर्डर है टू बाय वन। और यहां पर भी टू रोज और एक कॉलम, इसका ऑर्डर भी है टू बाय वन।
अब स्टूडेंट्स ये जो मैट्रिक्स है हम इसको फर्दर ब्रेक कर सकते हैं, जिस तरह हमने यहां पर किया था। हमने इस मैट्रिक्स को प्रोडक्ट ऑफ टू मैट्रिसेस की शक्ल में लिख लिया था। अब यहां पर भी हम यही काम कर सकते हैं। यहां पर हमारे पास ये जो मैट्रिक्स है इसका ऑर्डर है टू बाय वन, यानी हमें दो ऐसे मैट्रिसेस बनाने हैं जिसमें फर्स्ट मैट्रिक्स में रोज की तादाद टू हो और सेकंड मैट्रिक्स में कॉलम्स की तादाद वन हो। ये हमें दो मैट्रिसेस बेसिकली बनाने हैं और फर्स्ट मैट्रिक्स में कोएफिशिएंट्स होंगे A one, B one, A two, B two और सेकंड मैट्रिक्स में हमारे पास वेरिएबल्स होंगे एक्स और वाई। मैं इसको ब्रेक कर रहा हूं दो मैट्रिसेस के अंदर। Further we can write it as, अब फर्स्ट मैट्रिक्स में मैं लिख रहा हूं A one, B one, A two, B two और सेकंड मैट्रिक्स में हमारे पास आ जाएगा एक्स और वाई। अब इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? शाबाश, मैं यहां पर अलहदा से लिखता हूं। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर है टू बाय टू और इस मैट्रिक्स का ऑर्डर टू बाय वन। इन दोनों का प्रोडक्ट मुमकिन है क्योंकि पहले के कॉलम्स की तादाद दूसरे की रोज की तादाद के बराबर है। ये बीच वाले दो एलिमेंट्स सेम होने चाहिए और जो प्रोडक्ट आएगा उसका ऑर्डर ये होगा टू बाय वन, और यही हमें रिक्वायर्ड था। हमें टू बाय वन ऑर्डर का मैट्रिक्स प्रोडक्ट के तौर पर चाहिए, यानी हम अगर इन दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट करेंगे तो हमारे पास डेफिनेटली ये मैट्रिक्स हासिल होगा equal to minus C one minus C two. अब स्टूडेंट्स बिल्कुल उसी तरह से हम दोबारा लेट करते हैं। Let A is equal to, A हमारा होगा matrix of coefficients, matrix of variable को हम कहेंगे एक्स और मैट्रिक्स ऑफ कॉन्स्टेंट्स को हम कहेंगे B। Now we can write it as AX is equal to B।
ये स्टूडेंट्स हमने system of two linear equations को Matrix Form में कन्वर्ट कर दिया। अब स्टूडेंट्स आपके जहन में सवाल आना चाहिए कि हम सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को Matrix Form में कन्वर्ट करते क्यों हैं। स्टूडेंट्स आपने सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करना सीखा, आपने एलिमिनेशन मेथड सीखा, आपने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड सीखा, आपने डिफरेंट मेथड सीखे हुए हैं जिनकी मदद से आप दो लीनियर इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर सकते हैं। स्टूडेंट्स एक मेथड मैट्रिक्स मेथड भी है, आप मैट्रिसेस की मदद से भी सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं। आप इस तरह से दो लीनियर इक्वेशंस को मैट्रिसेस में कन्वर्ट कर लें, ये आपके पास एक मैट्रिक्स इक्वेशन बन गई। अब हमें बुनियादी तौर पर सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करते हुए क्या चाहिए होता है, हमें x और y की वो वैल्यूज चाहिए होती हैं जो दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करें। अब हमारे पास x और y ये दोनों वेरिएबल्स आ चुके हैं मैट्रिक्स x के अंदर। हमें मैट्रिक्स x की वैल्यू मालूम करनी है। यहां पर अगर हमारे पास ये x की वैल्यू आ जाए, मैट्रिक्स x की वैल्यू, तो हमें x और y दोनों वैल्यूज मिल जाएंगी। हम यहां लिखेंगे if, अब जरा हमें यहां पर रिकॉल करना है in fact chapter 3 first year कि मैट्रिक्स x की वैल्यू कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स हम मैट्रिक्स x की वैल्यू उस वक्त मालूम कर सकते हैं कि जब a इनवर्स पॉसिबल हो, इस मैट्रिक्स का इनवर्स पॉसिबल हो। अब इनवर्स किसी मैट्रिक्स का कब पॉसिबल होता है? उस वक्त जब उसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो हो, यानी मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर हो। हम यहां पर लिखेंगे if A will be non singular, that is to say A determinant will be non zero, then we can find A inverse by formula A inverse is equal to. A inverse का फॉर्मूला अब आपको रिकॉल करवाता हूं, हमें यहां पर यूज नहीं करना, सिर्फ मैं आपको रिकॉल करवा रहा हूं। Adjoint of A divided by determinant of A. अब आप इस फार्मूला को जरा देख लें, अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो आ गया तो ए इनवर्स कैलकुलेट नहीं हो पाएगा क्योंकि division by zero is not allowed. A का नॉन सिंगुलर होना जरूरी है, तभी हम ए इनवर्स मालूम कर सकते हैं। ए इनवर्स अगर हम मालूम कर लेंगे तो दोनों साइड्स पर हम ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, प्री मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करेंगे, यानी लेफ्ट साइड से हम ए इनवर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। जब ए इनवर्स ए के साथ मल्टीप्लाई होगा तो एक मैट्रिक्स जब अपने इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई होता है तो हमारे पास आ जाता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आइडेंटिटी मैट्रिक्स जब एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास एक्स ही वापस आ जाएगा। X is equal to A inverse B, ये हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। Solution will be written as x is equal to A inverse into B. ये स्टूडेंट्स हमारे पास इस मैट्रिक्स इक्वेशन का सॉल्यूशन आ जाएगा। स्टूडेंट्स यहां पर इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि ये सॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ उस वक्त पॉसिबल होगा जब ए मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर होगा, यानी उसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होगा। और ये सिर्फ और सिर्फ उस वक्त मुमकिन होगा जब जो दो गिवन इक्वेशंस होंगी उनसे बनने वाली स्ट्रेट लाइंस नॉन पैरेलल होंगी। मैं यहां पर स्पेशल नोट लिख रहा हूं जो आपको याद रखना है। Special note, solution will be only possible when a determinant will be equal to, will not be equal to 0. In fact, solution will, will be only possible when a determinant will be non-zero. That is to say, a determinant non-zero होने से मतलब क्या है? In fact, analytical geometry की सेंस में ये जरा समझ लीजिएगा। A determinant के non-zero होने का मतलब ये है कि जो दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशंस आपको गिवन थी वो स्ट्रेट लाइंस नॉन पैरेलल होंगी। That is to say, given lines will be non parallel. जब लाइंस नॉन पैरेलल होती हैं, यानी लाइंस इस तरह से नॉन पैरेलल होती हैं, तो वो लाजमन एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं। सिर्फ उसी सूरत में आपका सॉल्यूशन पॉसिबल होगा। और अगर आपने चेक करना हो कि लाइंस नॉन पैरेलल हैं या नहीं, तो आप मैट्रिक्स ऑफ कोएफिशिएंट बनाएं जिस तरह मैंने बनाया, डिटर्मिनेंट मालूम करें। अगर डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आ जाए तो इसका मतलब ये होगा कि जो लाइंस हैं वो नॉन पैरेलल हैं और इसी सूरत में आपका सॉल्यूशन पॉसिबल होगा। स्टूडेंट्स, हमने system of two linear equations तक डिस्कस कर लिया। अब हम बढ़ेंगे system of three linear equations की जानिब। स्टूडेंट्स, तीन लाइंस की जनरल इक्वेशंस कंसिडर करते हैं। पहली लाइन को मैं कह रहा हूं L one, A one X plus B one Y plus C one is equal to zero. L two, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. L three a three x plus b three y plus c three is equal to zero. Students, ये आ गया system of three linear equations. Students, जब system of three linear equations आ जाए तो उस वक्त जब आपने Matrix Form में कन्वर्ट करना है तो आपने कॉन्स्टेंट्स को इक्वल के दूसरी जानिब शिफ्ट नहीं करना। क्यों नहीं करना, इसकी वजह मैं आपको अभी बताता हूं। हम यहां लिखेंगे it can be written in matrix form as, left side से हम एक मैट्रिक्स बना रहे हैं, that will be a one x plus b one y plus c one, ये इसका first element, then second element a two x plus b two y plus c two, then a three x plus b three y plus c three equal to null matrix. अब इस मैट्रिक्स को हम फर्दर ब्रेक कर सकते हैं। सवाल यह है कि इसका ऑर्डर क्या है। इसमें तीन रोज और एक कॉलम है। ये थ्री बाय वन ऑर्डर का मैट्रिक्स है। हमें दो मैट्रिसेस बनाने हैं जिसमें पहले के रोज की तादाद तीन होनी चाहिए और दूसरे में कॉलम्स की तादाद एक होनी चाहिए और दोनों का प्रोडक्ट भी पॉसिबल हो, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। सो हम यहां पर इसको ब्रेक कर रहे हैं। पहले मैट्रिक्स के अंदर मैं ला रहा हूं इन तमाम नंबर्स को, यानी A one B one C one को, और दूसरे मैट्रिक्स में मैं ले जा रहा हूं दोनों वेरिएबल्स को, यानी एक्स और वाई को। Further A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three. हमारे पास है यहां पर एक्स और वाई। अब स्टूडेंट्स यहां पर एक मसला है और वो मसला ये है कि इस मैट्रिक्स का ऑर्डर बन रहा है थ्री बाय थ्री। जरा ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर बन रहा है थ्री बाय थ्री। अब यहां पर इस मैट्रिक्स का ऑर्डर बनना चाहिए कि उसमें रोज की तादाद तीन हो, तभी हम मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म कर सकते हैं। यहां पर कॉलम्स की तादाद तीन है, वहां पर रोज की तादाद तीन होनी चाहिए, जबकि यहां पर रोज की तादाद दो बन रही है। अब रोज की तादाद तीन करने के लिए मैं यहां पर वन शामिल कर रहा हूं ताकि मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म हो सके। ये बन गया हमारे पास थ्री बाय वन ऑर्डर का मैट्रिक्स। मल्टीप्लिकेशन हो गई पॉसिबल, और जो प्रोडक्ट आएगा उसका ऑर्डर होगा थ्री बाय वन, यानी ये मैट्रिक्स वापस आ जाएगा। अब अगर आप मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करके देखेंगे, जो कि हमारा मल्टीप्लिकेशन का प्रोसीजर है, आपने फर्स्ट ईयर चैप्टर थ्री में पढ़ा था, आप मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करेंगे तो हमारे पास यही मैट्रिक्स वापस हासिल होगा। A one x plus B one y plus C one, C one one के साथ मल्टीप्लाई होकर यहां पर आ जाएगा। इसी तरह से A two x plus B two y plus C two यहां पर आ जाएगा। फिर A three x plus B three y plus C three यहां पर आ जाएगा, इक्वल टू नल मैट्रिक्स। अब स्टूडेंट्स इस मैट्रिक्स को जरा गौर से देखें। A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three, कुछ याद आता है? जी, हमने कंडीशन ऑफ कंकरेंसी के लिए जो डिटर्मिनेंट बनाया था, जिस डिटर्मिनेंट को जीरो होना चाहिए था, वो इसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट था। सो हम यहां पर कंक्लूड करते हैं, इफ ये जो मैट्रिक्स बन रहा है, if A one B one C one, A two A two B two C two, A three B three C three, अगर ये डिटर्मिनेंट जीरो होगा then lines will be concurrent. ये बात हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, इसका रीजन मैं यहां पर नहीं बता रहा हूं, ये हम पहले प्रूव कर चुके हैं इनफैक्ट कि किस तरह से लाइंस कंकरेंट होंगी। अगर ये डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो होगा, lines will be concurrent. Concurrent का मतलब मीटिंग एट अ पॉइंट, यानी इस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस का एक सोल्यूशन होगा। That is to say system will have a unique solution. आइए स्टूडेंट्स अब इसी कंसेप्ट को यूज करते हुए एक प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। Students this is problem number 16 of exercise 4.4। इस प्रॉब्लम के तीन पार्ट्स हैं और इसके अलावा एक्सरसाइज 4.4 से पहले एक एग्जांपल भी है जिसमें यही एग्जैक्ट कंसेप्ट यूज किया जा रहा है। हमें यहां पर इस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को Matrix Form में कन्वर्ट करना है और फिर चेक करना है कि क्या ये तीन लाइंस कंकरेंट हैं या नहीं। स्टूडेंट्स सबसे पहले जब भी आपको Matrix Form में कन्वर्ट करना हो तीन इक्वेशंस को, तीन लीनियर इक्वेशंस को, तो आपको ये देखना चाहिए कि क्या तीनों लीनियर इक्वेशंस जनरल फॉर्म में हैं और क्या एक ही पैटर्न में है, यानी x y constants equal to zero, तीनों इक्वेशंस में सेम पैटर्न होना चाहिए। अगर कोई टर्म मिसिंग हो तो उसकी जगह पर जीरो आपको प्लेस करना होगा। मिसाल के तौर पर अगर एक इक्वेशन गिवन हो Three x is equal to seven. अब क्या ये जनरल फॉर्म में है? The answer is no. आप इसे जनरल फॉर्म में कन्वर्ट करें। थ्री एक्स, अब इसमें y वाली टर्म भी मिसिंग है, उसकी जगह पर जीरो प्लेस करें। आप प्लस जीरो वाई लिख दें या माइनस जीरो वाई लिख दें, दोनों बातें दुरुस्त हैं। Minus seven is equal to zero, यानी यहां से तीन नंबर्स पिक होंगे, थ्री, जीरो और माइनस सेवन। अब स्टूडेंट्स मैं इसे Matrix Form में कन्वर्ट करने लगा हूं। Matrix form three minus four minus two, then one two minus four, then three minus two five. दूसरा मैट्रिक्स एक्स वाई वन और then equal to null matrix. ये स्टूडेंट्स हमने इस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को Matrix Form में कन्वर्ट कर दिया। अब स्टूडेंट्स हम इसकी कंकरेंसी चेक करेंगे, इन तीनों लाइंस की कंकरेंसी चेक करेंगे। कंकरेंसी चेक, कंकरेंसी चेक करने के लिए हम इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे। Three minus four minus two, one two minus four, three minus two five. आप जानते हैं कि डिटर्मिनेंट को एवेल्युएट करने के लिए हम डिटर्मिनेंट प्रॉपर्टीज का यूज भी कर सकते हैं, और अगर थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट है तो हम उसे डायरेक्टली एक्सपैंड भी कर सकते हैं। आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम से एक्सपैंड कर सकते हैं। मैं यहां पर फर्स्ट कॉलम से एक्सपैंड कर रहा हूं, एक्सपेंडिंग बाय फर्स्ट कॉलम। आप लिखेंगे एक्सपेंडिंग बाय सी वन। अब यहां पर स्टार्ट होता है हमेशा पॉजिटिव, आप लिखेंगे थ्री और थ्री की रो और कॉलम छोड़ देंगे और आप डिटर्मिनेंट बना लेंगे two minus four minus two five, then minus one, one की रो और कॉलम आप छोड़ देंगे minus four minus two minus two five plus three, row और कॉलम छोड़ा minus four minus two, two minus four, Two five are ten, minus minus हो जाएगा प्लस, हमारा डिटर्मिनेंट का माइनस जिंदा रहेगा, four two are eight, minus four minus minus four into five is minus twenty, minus minus हो गया प्लस, डिटर्मिनेंट का माइनस जिंदा, टू टू जार फोर, सिक्सटीन, अब माइनस माइनस हो जाएगा plus, two two are four, ten minus eight will be two, two three are six, minus twenty minus four is minus twenty four, minus twenty four into minus one will be plus twenty four, 16 plus 4 is 20, 20 into 3 is 60. अब 24 plus 60, uh, 24 plus 6 in fact 30, 30 plus 60 will be 90. Determinant आ गया हमारे पास 90, यानी ये जो मैट्रिक्स है ये नॉन सिंगुलर है। अब मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर है, डिटर्मिनेंट हमारा आ गया non zero, hence given lines are not concurrent. ये लाइंस एक पॉइंट पर नहीं मिल रही, इसका मतलब है कि इस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस का यूनिक सॉल्यूशन पॉसिबल नहीं है। स्टूडेंट्स बढ़ते हैं इसी टाइप के एक और प्रॉब्लम की जानिब। Students this is problem number 17 of exercise 4.4। Students यहां पर हमें एक सिस्टम ऑफ इक्वेशंस की Matrix Form गिवन है, हमें वो सिस्टम ऑफ इक्वेशंस मालूम करना है। स्टूडेंट्स इस प्रॉब्लम के दो पार्ट्स हैं, दोनों पार्ट्स एग्जैक्टली सिमिलर हैं। हम बाआसानी एक Matrix Form को कन्वर्ट कर सकते हैं सिस्टम ऑफ इक्वेशंस में। करना आपको सिर्फ और सिर्फ क्या है, मैं यहां पर हेडिंग दे रहा हूं पहले सिस्टम ऑफ इक्वेशंस। ये स्टूडेंट्स हमारे पास x का कोएफिशिएंट है, ये y का कोएफिशिएंट है और ये कांस्टेंट है, इक्वल टू देन हमें लिखना है जीरो। या आप ये भी कह सकते हैं कि अगर आप इस मैट्रिक्स को इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दें, मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म कर दें इन दो मैट्रिसेस की, तो आपके पास लेफ्ट साइड पर एक मैट्रिक्स हासिल हो जाएगा। देन वो मैट्रिक्स इक्वल होगा इस मैट्रिक्स के और फिर आप Matrix Form से सिस्टम ऑफ इक्वेशंस बना लेंगे। लेकिन हम शॉर्टकट कर सकते हैं, हम डायरेक्ट लिख सकते हैं। ये हमारे पास है matrix, in fact variable x का कोएफिशिएंट, ये y का और ये है कांस्टेंट। मैं यहां पर लिखूंगा वन एक्स यानी x plus zero y minus one equal to zero. ये हमारे पास आ गई first equation, line one. Line two, two x plus zero y. अब जीरो है तो आप चाहे प्लस जीरो वाई लिख लें या माइनस जीरो वाई लिख लें, है ये जीरो ही, plus one equal to zero. और line three, zero x minus one y यानी minus y plus two x, sorry plus two क्योंकि सिंपल कांस्टेंट है, इक्वल टू जीरो। ये स्टूडेंट्स हमारे पास आ गया सिस्टम ऑफ इक्वेशंस। अब स्टूडेंट्स हमें यह भी चेक करना है कि क्या ये तीन लाइंस जिनका ये सिस्टम ऑफ इक्वेशंस हमने बनाया, क्या ये तीन लाइंस कंकरेंट हैं या नहीं। और ये आप बआसानी खुद कर सकते हैं। आप जानते हैं कि हमें इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट मालूम करना है। अगर वो डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल आ गया तो उस सूरत में ये तीनों लाइंस कंकरेंट होंगी। सो कंकरेंसी चेक आप खुद कीजिएगा। यहाँ पर इस लेक्चर को एंड करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ मजीद कंसेप्ट्स और रेलेवेंट प्रॉब्लम्स सॉल्व करेंगे। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।